हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल STAND BPSC में। जैसे कि मैं आप लोगों को बता रखा हूँ कि आठ बजे से मैं मैथ का क्लास चल रहा है बिहार सिविल कोर्ट का, ठीक है। आप लोग सभी लोग जुड़ें और क्लास ज्वाइन करें और बिहार सिविल कोर्ट में अपना परचम लहराएं, मेहनत करें, ठीक है। टू द पॉइंट पढ़ना है, सिलेक्टेड पढ़ना है, ज़रूर रिजल्ट होगा, ठीक है। आ, तो होमवर्क जैसा मिल रहा है वैसा उसे फॉलो कीजिए, रिजल्ट होगा, ठीक है। घबराने की जरूर ज़रूरत नहीं है। मैथ है तो बनेगा। मैथ माँगता है, मैथ का फुल फॉर्म ही देखेंगे तो एम से मैं, एम से माइंड यानी तेज होना चाहिए, ठीक है। ए से एक्टिव यानी हैबिट, एक्सपीरियंस, प्रैक्टिस, ठीक है। उसके बाद टी से टेक्निक यानी ट्रिक होना चाहिए आपके पास, ठीक है। उसके बाद एच, ठीक है, हम्बल यानी विनम्र होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए, कोई भी एग्ज़ाम का प्रिपरेशन करते हैं तो उसके लिए अलग से तैयारी नहीं किया जाता, उसी एग्ज़ाम के शेड्यूल के तहत सभी एग्ज़ामों का तैयारी किया जाता है। मैं तो अब ज़रूरी थोड़े है कि बिहार सिविल कोर्ट में ही स्पेशल पूछता है, अरे दुनिया का कोई भी ऐसा एग्ज़ाम नहीं है जिसमें मैथ नहीं पूछा जाता है, ठीक है। जीके जीएस है तो क्या इसमें जीके जीएस नहीं है, बाकी और सो जो एग्ज़ाम है उसमें तो जीके जीएस पूछते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आप तैयारी करें, रिजल्ट ज़रूर होगा, बेहतर होगा, ठीक है। माइंड में हमेशा अच्छे अच्छे चीज़ों का थॉट रखें, ठीक है। डीमोटिवेट नहीं, आज के ज़माने में भी नौकरी मिलेगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि नौकरी नहीं मिलेगा, नौकरी मिलेगा क्यों नहीं, लेकिन आपके पास पैसेंस होना चाहिए, ठीक है। आप सपोज करो दिन होता है तो जाहिर सी बात है रात भी होता है और रात के बाद दिन भी होता है, ये एक साइकिल है, ठीक है। तो आप मान लो कम से कम कितना आपने एग्ज़ाम दिया होगा अभी तक, तत्काल में कितना एग्ज़ाम आप लोगों ने दिया होगा, दो, चार, पाँच, बस। कम से कम एग्ज़ाम उतने बार हमें देना चाहिए जब तक हमारा रिजल्ट ना हो जाए। जिस चीज़ का आप तैयारी कर रहे हैं उसके बदौलत अगर आपका रिजल्ट हो जाता है तो उसको छोड़ दीजिए, ठीक है। और नहीं होता है तब तक उसे लगे रहना है, ठीक है। और लगे रहोगे अच्छा से तो ज़रूर होगा एक दिन, ठीक है, रिजल्ट ज़रूर होगा, ठीक है। और सही दिशा में मेहनत कीजिए। सिलेक्टेड अगर आप स्पेशल अभी बिहार सिविल कोर्ट का फरवरी में एग्ज़ाम होने वाला है, उसके अकॉर्डिंग आप एक कैलेंडर रखिए, ठीक है। और जैसे जैसे दिन बीत रहा है उसको मार्किंग करते रहिए, ठीक है। देखिए कि हाँ इतना दिन बचा है, इतने दिन में ये करना है हमको, फिर दो दिन बच गया, फिर उसको काट दीजिए। जैसे कि आज तेरह तारीख है, तेरह तारीख पर क्रॉस कर दीजिए, ठीक है। फिर चौदह बीत गया, चौदह पर क्रॉस कीजिए। ऐसे आपको पता चलेगा कि एग्ज़ाम के दिन इतना बचे हुए हैं और उसके अकॉर्डिंग आप करेंगे तो आपके अंदर एक डर सा पैदा होगा और डर बना रहेगा तो आप तैयारी करेंगे। लेकिन हालांकि पढ़ाई जो होता है वो डर बनकर, डर बनाकर नहीं किया जाता है, एक मतलब इंजॉयफुल होना चाहिए, ठीक है। इंजॉय करते हुए पढ़ना है आपको, ठीक है। पढ़ाई को ऐसे कीजिए कि ताकि आपको लगे कि हाँ मनोरंजन के साथ साथ आप पढ़ लें, ठीक है। किताबी कीड़ा नहीं बनना है, किताबी कीड़ा बनोगे तो फिर दिक्कत होगा।
और एक और चीज़, विद्यार्थी का पहला कर्तव्य ये होता है कि अगर कोई भी दुनिया का विद्यार्थी है, कोई भी चीज़ का वो तैयारी करना चाहता है, ठीक है, किसी भी चीज़ का अगर वो तैयारी करना चाहते हैं आप लोगों में से कोई भी, ठीक है, तो सबसे पहले ये ज़रूरी है कि आप बाहरी चीज़ों से दूरी बना कर रखें, ठीक है। अगर आपके पास कुछ ऐसे दोस्त हैं जो आपको गाइडलाइन से बाहर करते हैं, ठीक है, यानी दिशा भटक भटकाते हैं, डायरेक्शन से बाहर समझाते हैं, ठीक है, तो वैसे लोगों से दूरी बना कर रखें, ठीक है, या जब पढ़ते हैं उनका नंबर ही ब्लैक लिस्ट में डाल दीजिए, ठीक है। उनसे जितना आप दूरियाँ बना कर रखोगे रखोगे उसके अकॉर्डिंग आपका अच्छा बेहतर होगा, ठीक है। कोई भी एग्ज़ाम का तैयारी किया जाता है तो पहले एनालिसिस करना पड़ता है कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आ रहे हैं और कौन कौन से पोर्शन से क्वेश्चन आ रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग आपको पता चल जाएगा कि लेवल क्या है। नोटिफिकेशन अब साफ देखेंगे तो चपरासी यानी पियोन में लिखा है कि जो मैथ का स्टैंडर्ड लेवल रहेगा वो टेंथ लेवल का रहेगा, मैट्रिक यानी नाइन्थ टेंथ लेवल का रहेगा, तो उसी के अकॉर्डिंग आपको मैथ पढ़ना है, ठीक है। हो सकता है क्वेश्चन को घुमा दे, ठीक है, क्वेश्चन को घुमा दे ताकि आप उसको आप समझ ना पाएँ, ठीक है। एग्जामिनर चाहता है यही कि क्वेश्चन को ऐसे बारीकी से सेट करे कि जो अधिकांश बच्चे हैं वो क्या करें, वो गलती कर बैठे, लेकिन आपको यहाँ गलती नहीं करना है, समझना है बेहतर रूप में, तब आप अच्छा करेंगे, ठीक है। देखिए क्वेश्चन।